हेलो नमस्कार दोस्तों दोस्तों स्वागत है आपका हमारी यूट्यूब चैनल पे दोस्तों जैसा कि आपको पता है कि आजकल लोगों की लाइफ जोए बहुत ज्यादा हेक्टिक हो चुकी है और ज्यादा तर काम करने के लिए आजकल मशीन आ गई हैं जैसे कपड़े दोने के लिए आजकल डिश्वाशर मार्केट में आते हैं तो अगर आप एक अच्छा सा डिश्वाशर खईदने की सोच रहे हैं तो आप एक बिल्कुल सही वीडियो पे आये हैं दोस्तों आज की इस वीडियो के अंदर मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ इंडिया में मिलन इस वालप होँगी तो दोस्तों अगर बात करें उन पॉइंट्स की जो कि आपको हमेशया ध्यान में रखने होते हैं कोई भी डिश्वाशर खईदने से पहले तो दोस्तों पहला पॉइंट होता है साइज ओफ डिश्वाशर कि आपको कौन से साइज का डिशॉशर क्षी लेना चाहिए, market में आपको generally 3 size के dishwasher मिल जाएंगे, जिसमें आपको 8, 12 और 14 place की setting मिल जाएगी, दोस्तो एक place की setting के अंदर आपको एक dinner plate, एक dessert plate, एक glass, एक soup bowl, एक tea cup, with saucer, एक knife और 2 spoons और fork रखने की जगे मिल जाती है, अगर आपके घर में 3 से 4 member हैं, तो आपको 8 place की setting वाला dishwasher लेना चाहिए, 5 से 6 member हैं, तो आपको 12 place की setting वाला dishwasher लेना चाहिए, और अगर 6 से ज्यादा member हैं, तो दोस्तो आपको 14 place की setting वाला dishwasher लेना चाहिए, अब दोस्तो बात करते हैं, utensils यानि की बरतन की कौन से बरतन आपको dishwasher के अंदर wash करने चाहिए, और कौन से नहीं करने utensils को आपको इसके अंदर नहीं wash करना है नहीं इनके अंदर रखना है दोस्तो जो dishwasher होता है वो 70 degree Celsius गरम पानी spray करके आपके बरतोनों को clean करता है जिससे कि जो आपके बरतोनों के उपर 99.99% germs और बेक्टीरिय होते वो हड़ जाते हैं दोस्तो अगर बात करें के अंदर आपको filters लगे मिलते हैं जो used पानी को clean करके वापिस से आपके बरतोनों को wash करता है जिससे कि पानी बशता है दोस्तो बात करें electricity consumption के कि कितनी electricity consume करता है एक dishwasher तो दोस्तो कोई भी dishwasher अराउंड 0.8 kilowatt से 1.2 kilowatt पर wash cycle consume करता है तो दोस्तो ये कुछ important points थे जो कि आपको हमेशा ध्यान रखने होते हैं कोई भी dishwasher खहिदने से पहले दोस्तो आज किस वीडियो के अंदर मैं आप लोगों को 3 अलग-अलग size के यानि की 8, 12 और 14 settings में आने वाले 3 best dishwasher बताने वाला हूँ वैसे तो दोस्तो इन 3 साइस के अंदर आपको और भी बहुत ज़्यादा options मिल जाएंगे लेकिन दोस्तो मैं आपके लिए 3 वही options लिखाया हूँ जो कि बहुत ज़्यादा value for money यानि कि कम price पे ज़्यादा features आपको provide करते हैं तो चलिए दोस्तो अब आगे बढ़ते हैं और देखते हैं top 3 best dishwasher दोस्तो 8 place में वाल्टास बैको का dishwasher आता है इसके अंदर आपको 1300 watt की motor मिल जाती है ये दोस्तो एक table top dishwasher है इसके अंदर आपको 6 wash program मिल जाते हैं और दोस्तो इसके अंदर आपको eco mode और 30 minute mode में मिल जाता है इसके अंदर आपको 2 spray levels मिलते हैं और दोस्तो इसके अंदर आपको जो motor मिलती है वो एक digital motor है ये दोस्तो 70 degree Celsius का water यूज़ करता है आपके utensils को clean करने के लिए जो कि मैं आपको वीडियो की starting में भी बता चुका हूँ इसके अंदर आपको 2 spray arms मिलती है मतलब दोस्तो 2 sprayer मिलते हैं जो कि दोनों तरफ से आपके बरतनों पर पानी स्प्रे करेंगे और आपके बरतनों को clean करेंगे ये दोस्तो अराउंड 8 liter पानी यूज़ करता है पर wash program और दोस्तो इसके दर आप minimum 35 minutes से लेके maximum 3 घंटे तक का wash program सेट कर सकते हैं इस dishwasher का जो weight है वो है around 26 kg और इसके उपर Waltas brand आपको देता है 2 साल की comprehensive complete warranty और 5 साल की warranty इसके motor के उपर दोस्तो बात करें इसके price के तो इसका जो generally average price चलता है वो around 25,000 रुपे के आसपास चलता है लेकिन दोस्तो कुछ दिनों से इसका जो price वो around 17-18,000 रुपे चल रहा है तो इसलिए दोस्तो वीडियो में सभी जो dishwasher में आपको दिखाने वाला हूँ उन सभी की links आपको description box में मिल जाएंगे वहाँ पे जाके एक पर आप place इन सभी की current prices को चेक कर देना क्योंकि इनके ओपर offers वगरा चलते रहते हैं इसलिए इनकी जो prices वो कम जादा होती रहती है और इनके अलावा भी मैं कुछ dishwasher जो recommend करता हूँ उनके भी links आपको description में और comment box में मिल जाएंगे दोस्तो next time media का 13 place dishwasher इसके अनर आपको 1930 watt की motor मिल जाती है ये एक free standing dishwasher है जिसके अनर आपको 7 wash program मिल जाते हैं जिसमें से 6 wash programs जो आपको generally हर dishwasher मिल जाते हैं एक extra आपको इसमें मिलता है जो की है self cleaning program ये दोस्तो 50 minute का program है इसके अनर जो ये dishwasher है ये 50 minute में खुद को clean कर लेता है जो एक तरह से auto clean भी आप इसको बोल सकते है सबसच्छा feature इसके अनर दिया हुआ है power of memory function मतलब दोस्तो अगर आप इसके अनर बरतन धो रहे हैं और उसी बीच light चले जाती है तो जब भी light वापिस आती है तो ये जहां से बद्ध हुआता वापिस वहीं से अपने आप start हो जाएगा इसके अनर आपको दो spray arms मिलते है चायट lock मिलता है और दोस्तो ये use करता है 11 liter water per wash program इसके अनर आप minimum 30 minutes से लेके maximum 3 गंटे तक का wash program set कर सकते है इसका जो weight है वो है around 39 kg और इसके अपर आपको मिलती है दो साल की complete warranty बात करें इसकी price की तो इसका जो price है वो है around 25,000 रुपे के आसपास दोस्तो next है Heffel का 14 place dishwasher दोस्तो Heffel एक काफी reputed और काफी पुराना जर्मन ब्रैंड है इसके अंदर आपको 930 watt की motor मिल जाती है दोस्तो ये काफी ज़दा energy efficient dishwasher है क्योंकि ये बहुती ज़दा कम electricity consume करता है ये एक free standing dishwasher है जिसके अंदर आपको 6 wash program मिल जाते है और दोस्तो इसके अंदर आपको anti fog technology मिल जाती है मतलब अगर आप इसके अंदर glass के बरतन या काच के बरतन clean करेंगे तो उनके उपार stains जो है वो ना के बराबर रहेंगे इसके अंदर आपको power of memory function मिल जाता है और इसके अंदर आपको 4 plus 2 spray arms मिल जाती है मतलब 4 spray आपको bottom में मिलती है और 2 इसके center में मिल जाती है इसमें आपको child lock मिल जाता है और दोस्तों ये consume करता है 11 liter water per wash program इसके तर आपको minimum 30 minutes से लेके maximum 3 गंटे तक का wash program मिल जाता है और इसका जो weight है वो है around 43 kg इसके उपर आपको halfill देता है एक साल की warranty और बात करें इसके price के तो इसके जो price है वो है around 32,000 रुपे के आसपास और दोस्तों आज की वीडियो के लिए बस इतना ही ये वो तीन dishwasher थे जो इस price category में और इस size category में one of the best dishwasher है इनके अलावा भी और बहुत सारे dishwasher आपको market में मिल जाएंगे जो की काफे अच्छे भी आते हैं तो उन सभी के links भी मैं आपको description box में दे दूंगा जो की मैं recommend करता हूँ आप उनको भी एक बर try कर सकते हैं और दोस्तों अगर वीडियो आपको पसंद आई तो please वीडियो को like करें और इसी तरह की kitchen related वीडियो को देखने के लिए हमारे चैनल को subscribe कर सकते हैं धन्यवाद दोस्तों